Good morning everyone, good morning बच्चों। क्लास आपकी लाइव हो चुकी है, सब बच्चे क्लास में आ जाएँ और चलिए शुरू करते हैं अपने सेट नंबर 38 को, that is based on pedagogical practice. Ji Anuj, good morning, good morning mathematics, RDK, Alpana, very good morning बच्चों। तो आज हमारा सेट नंबर 38 है that we are going to do, और फिर से हमने कुछ क्वेश्चंस बच्चों आपके लिए लिए हैं। अच्छा, काफ़ी बच्चों की डिमांड थी कि let's have some, uh, practice on comprehension, तो मैंने बच्चों कॉम्प्रिहेंशन भी आज लिए हैं आपकी क्लास में, और आपके, uh, क्वेश्चंस तो ऑलरेडी हैं ही। जी Krishna, Anita, Ragini, Harpreet, Harmeet, good morning, Nikhat, Itishree, Farhat, Nitesh, Ayushi, very good morning बच्चों। अच्छा, 21 को है, ओके, बहुत अच्छी बात है Krishna, it's great, Harmeet ji, Akanksha, good morning, Preeti, Afreen, चलो बहुत अच्छी बात है। काफ़ी बच्चों का 21 को है और 20 और 16 से भी शुरू है बच्चों का। तो कोशिश करेंगे कि इंटरेक्ट होते रहें, यानी कि अगर फर्स्ट पेपर 16 में होता है तो उसका एनालिसिस करेंगे एक बार कि भाई कैसे कैसे आप कदम उठाएँ, पेपर आसान आ रहा है, मुश्किल आ रहा है, या फिर कैसी कंडीशन आपको लेनी है। तो बच्चों के रिव्यू लेके आपको मैं, अ, एक तरह से बताता रहूँगा और मैं आपको एनालाइज करके बताता रहूँगा कि what to do, how to do, है ना। तो ये बात हमारी ठीक रहेगी और उससे हमें काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। बिल्कुल ठीक है Ruchi, very good morning, Kundan, Bharti, Ved Pandey, very good morning बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं, अपने क्वेश्चन नंबर 1 को लेते हैं। अच्छा, दिल्ली में, बहुत अच्छी बात है हरमीत। संचारी 16 को है आपका, ओके। तो संचारी आप ध्यान रखेंगे कि आपको मुझे बताना है 16 में, यानी 16 में जब हम एनालिसिस करेंगे, मैं आपसे पूछूँगा तो आप मुझे बताएँगे कि हमें, अ, ऐसी ऐसी कंडीशन लेके चलनी है, या और बच्चों का भी जिनका भी 16 में है, all would be telling me. Itishree का 17 को है, ठीक है इतिश्री आप भी बताएँगे बेटा जी। रूपेश ऑल राइट। अर्चना मेरा 10 को हो गया है बेटा, ये <laughs> ये कौन सी बात आपने बताई है, ये तो बिल्कुल अलग हो गई है। एग्जाम तो आपका 16 को शुरू है। अनीता 17 को चलेगा, देहरादून में है, ओके ठीक है।
तो चलो बच्चों इसको देखते हैं, डायरेक्शंस, रीड द पैसेज। आपको पैसेज को पढ़ना है, 91 टू 99 क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। अब जरा देखो इसमें क्या, क्या सब बच्चों को दिखाई दे रहा है ये? ओ ओ धनंजय 500 किलोमीटर दूर, या इट्स रियली टफ। जी महिमा गुड मॉर्निंग। ठीक है बच्चों, एग्जैक्टली बिल्कुल हेल्पफुल रहेगा आकांक्ष वो आपके लिए। तो बच्चों देखो ध्यान से सब लोग, अगर आपको दिख रहा है तो आप इसमें देख सकते हैं। देखो पहली लाइन में लिखा है each drop represents a little bit of creation and life itself, है ना। तो इससे हम आगे बढ़ जाते हैं और क्वेश्चन को लेते हैं। सबसे पहले ये रहा बच्चों आपका क्वेश्चन। अच्छा अच्छा 10 इन्होंने अगली वाली 10 बताई है, जनवरी 10। अर्चना फिर ठीक है, मुझे ऐसा लगा कि आप कह रहे हैं कि मेरा 10 को हो गया, आपने लिखा है ना मेरा 10 को हो गया, it, it looks like past indefinite, मैंने इसको पास्ट इंडेफिनिट से जोड़ लिया, हो गया। <laughs> अच्छा आकांक्ष ठीक है, भुवनेश्वर में है, अनुज का दिल्ली में, बहुत अच्छे, अर्चना 10 जनवरी, ठीक है जी। बच्चों देखो इसको, children respond to the first rains of summer by, मतलब वो कैसे रेस्पॉन्ड करते हैं। अब देखो इसमें चार ऑप्शंस दिए हैं, गिविंग शाउट्स ऑफ जॉय, चिल्लाते हुए, पेपर बोट्स चलाते हैं, या running and playing in the rain, या बच्चों सिंगिंग सॉन्ग्स। तो हमें इसको देखना है। ठीक है बच्चों, ठीक है, अब क्वेश्चंस करते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ये देखो सेकंड वाले पैराग्राफ में। अब देखो इसमें तीन पार्ट कर दिए उन्होंने, नंबर 1, नंबर 2 और नंबर 3। सेकंड वाले को जरा एक बार आप ध्यान से देखो, लिखा है यहाँ पे, ये लिखा है blossom, insect, bird, animals, pounding heart of man, small children. तो यहां से हमें मिलेगा small children run out of their homes to romp naked in the rain. तो रोम्प का मीन्स होता है बच्चों उसमें भीगने के लिए, दौड़ने के लिए। तो भागे फिरते हैं, नंगे होके भागे फिरते हैं। जैसे आपने देखा होगा छोटे-छोटे बच्चे है ना, कपड़े निकाल के और बारिश में पूरी मौज लेते हैं। तो इसका मीन्स क्या बना हमारा यहाँ पे, अगर हम देखें तो सी हंड्रेड परसेंट। तो ये बना बच्चों running and playing in the rain. तो बच्चे इस तरह से रेस्पॉन्ड करते हैं, हमें ऐसे आंसर निकालना होगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर 2 को देखेंगे, the tiny spring issuing from the rock is hidden by, वो कैसे हिडन हो जाती है, क्या कह रहा है, टाइनी स्प्रिंग। स्प्रिंग क्या होता है बच्चों, फवारा जो पानी का चलता है। अब देखो पीछे जाते हैं वापस और यहां पे हम देखते हैं इसमें, देखो ये लिखा है I came across a patch of green on a rock face, I parted a curtain of tender maiden hair fern, discovered and discovered a tiny spring. Tiny spring, समझ रहे हो बच्चों, ये जो टाइनी स्प्रिंग है किसकी वजह से छुपा हुआ है, मेडन हेयर फर्न की वजह से। तो हम आंसर देखेंगे तो हमारा क्या बनेगा बच्चों यहाँ पे, हाँ, इतने बड़े नहीं आएँगे बट फिर भी हमें प्रैक्टिस इसकी देखनी है। तो बच्चों मेडन हेयर फन बनेगा, हमारा सेकंड बनेगा। आप याद रखो इतने बड़े हो भी सकते हैं, उम्मीद है कि छोटे होंगे बट वो बड़े भी रह सकते हैं, इसलिए पहले से तैयार रहना है। Question number 3, to become part of river a tiny drop has to. तो बच्चों अगर हम देखें एक रिवर का पार्ट बनने के लिए टाइनी ड्रॉप को क्या करना पड़ता है, उसे पहले, अ, स्प्रिंग में मिलना पड़ता है, फिर स्ट्रीम में मिलना पड़ता है और फाइनली वो रिवर में मिल जाती है। इसका मतलब है उसे अपनी आइडेंटिटी को मर्ज करना होता है, ये इसमें लिखा हुआ है पैसेज में। So merge its identity, right बच्चों, अदरवाइज तो वो कभी बन ही नहीं पाएगी। क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे आप लोग, which of the following words is most similar in the meaning of the word pounding. देखो बच्चों पाउंडिंग कहां पे लिखा है, लिखा है use in the para second, second para में लिखा है। अब यहां पे देखो सेकंड पैरा में ये रहा वर्ड आपका पाउंडिंग। अगर आप बच्चों देखें इसमें तो पाउंडिंग वर्ड आपको कहां मिलेगा, ये रहा, दिखाई दे रहा है। कह रहा है कि birds, animals and the pounding heart of man. तो पाउंडिंग हार्ट ऑफ मैन का मीन्स है हार्ट बच्चों क्या करता है पाउंडिंग में, हमारा पल्पिट करता है, मतलब एक तरह से, आ, धड़कता है, ये धड़कना है दिल का। तो जब हम इसमें आएंगे तो हमें ये जो वर्ड यहाँ पे पैल्पिटेटिंग, पैल्पिटेटिंग मिला है तो ये इसका सिमिलर बनेगा। अब मुझे ऐसा लगता है पाउंडिंग भी आपको नहीं पता होगा, पैल्पिटेटिंग भी, तो इसमें मुश्किल हो जाती है। सिंकिंग नहीं बनेगा, शेकिंग नहीं बनेगा, है ना, बेनम्बिंग नहीं बनेगा, यहां पे हमें पैल्पिटेटिंग बनाना पड़ेगा। तो आंसर बच्चों सी हो गया। अब देखो कहता है कौन सा वर्ड मोस्ट अपोजिट है, कौन से वर्ड के बच्चों, डिसेंड। तो वहां पे उसने लिखा है पैरा नंबर 3 में अगर हम देखेंगे तो लिखा है डिसेंड, ये देखो लिखा है थर्ड नंबर पे आ जाएंगे, straight there are watching the water descend drop by drop. इसका मतलब नीचे उतरता है, पानी नीचे उतर रहा है। तो बच्चों हम यहां पे क्या बना देंगे, असेंड बना देंगे। करेक्ट बात है कि नहीं, मतलब ऊपर चढ़ना। डिसेंड का मीन से नीचे उतरना, पानी ऐसे नीचे उतरता है, और असेंड का मीन से ऊपर चढ़ना हम बना देंगे। तो आंसर आपका सेकंड बनेगा जी। इसमें हम देखें तो फ्लो बहना है, असेंड, अ, एक तरह से चढ़ना है, हावर जैसे आपका हेलीकॉप्टर हावर करता है, और जूम का मतलब आप जानते हैं बड़ा करना जी। उसी पे हम, उसी पे हम वर्क कर रहे हैं बिल्कुल अभी इतिश्री। इसको देखो बच्चों, which part of speech is underlined word in the following sentence. Almost, देखो बच्चों क्या है, ये वर्ड है आपका अंडरलाइंड यहाँ पे। अब सब बच्चे इसको देख के बताएंगे ध्यान से, आपको साफ दिख रहा है क्योंकि पैराग्राफ की जरूरत ही नहीं है। ये अंडरलाइंड वर्ड है और लाइन आपकी क्या है, almost overnight new grass spring up, है ना, मतलब रात रात में नई ग्रास पैदा हो गई या फिर स्प्रिंग अप हो गई, उग गई। तो बच्चों बताओ ये जो ऑलमोस्ट वर्ड है ये क्या है, प्रपोजिशन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब। बड़े ध्यान से आंसर देना है, सब बच्चों को बताना है।
जी शमीम, कल संडे था बेटा, तो थोड़ा सा रेस्ट की वजह से, अ, क्लास को ऑफ किया गया था, क्योंकि टाइपिस्ट भी ऑफ चाहते हैं थोड़ा और मुझे भी ऑफ चाहिए था। राइट बच्चों, प्रपोजिशन कुछ बच्चे कह रहे हैं, कुछ बच्चे एडवर्ब कह रहे हैं। ओके, कुछ बच्चों ने प्रपोजिशन कहा है, एडवर्ब कहा है, एडजेक्टिव भी कहा है। डन। अब देखो इसको समझेंगे सब लोग। देखो यहाँ पे लिखा ओवरनाइट, अगर मैं इस वर्ड को कहूँ ऑलमोस्ट को, तो ये ओवरनाइट को मॉडिफाई कर रहा है। ऑलमोस्ट ओवरनाइट, लगभग, इसका मीन्स है लगभग एक रात में। तो बच्चों अगर मैं ओवरनाइट को देखूँ तो ओवरनाइट आपका एडवर्ब है, इसका मतलब है एक रात के दौरान, यानी व्हेन ओवरनाइट। ठीक है बच्चों, तो व्हेन का आंसर जब ओवरनाइट मिला, ऑलमोस्ट ओवरनाइट यानी एडवर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, तो वो भी क्या बना, एडवर्ब, तो आंसर आपका 4 जाएगा। <coughs> क्या ये बात सही है? ऑलमोस्ट भी और ओवरनाइट दोनों ही एडवर्ब हैं यहाँ पे, करेक्ट बच्चों जी, वेरी नाइस। अगले क्वेश्चन को देखेंगे बच्चों, ये बड़े ध्यान से देखना है। कहता है which part of the following sentence contains an error. आपने देखा था ना जो एरर वाले पार्ट थे वो खूब पूछे जा रहे हैं, तो बताओ इसको। He knew that he will go back on his promise. अच्छा मैं ये बात बता दूँ सब बच्चों को, कुछ बच्चे वो भी हैं जो, अ, ऐप पे थे, करियर विल ऐप पे, कुछ बच्चे नए भी हैं। जब मैं करियर विल ऐप पे आपको बच्चों को पढ़ाता था तो कई बार क्वेश्चन होते थे कि ये तो चीजें कॉमन एरर्स नहीं आती, नाउन नहीं आते, प्रोनाउन, आप देख रहे हैं सारी चीजें आ रही हैं। ये आपका 2021 का पेपर है बेटा, जो लेटेस्ट है, जो का तो पेपर उठा रखा है आपका, कोई चेंज नहीं है इसमें। तो आप देख रहे हैं इसमें एरर भी है, इसमें बेटा एडजेक्टिव भी है, एडवर्ब भी है, प्रपोजिशन, सारी चीजें। भाई 4-5 मार्क्स अगर आपके इस तरह से आ रहे हैं तो आपको पढ़ना तो जरूरी है ना, उनको छोड़ा नहीं जा सकता क्योंकि नेगेटिव मार्किंग आपकी है ही नहीं जी। तो बताओ बच्चों इसमें क्या बनेगा हमारा? ऑन हिज प्रॉमिस, ओके, 7 का सी आप कह रहे हैं। बच्चों एक बार ध्यान से देखो, देखो यहां पे क्या लिखा है, ही न्यू, वो जान गया। अब यहां पे देखो न्यू का मीन्स है ये बच्चों पास्ट इंडेफिनिट है। जब आपने पास्ट इंडेफिनिट, ये कैसी बन गई, ये आपकी है बच्चों, ये आपकी है, अगर मैं बताऊं तो प्रिंसिपल क्लॉज, इसका मतलब है ये, अ, प्रेजेंट, अ, सॉरी मैं क्या कहूंगा इसको, ये आपकी, हम्म, वर्ब है एक तरह से, रिपोर्टिंग वर्ब जिसे हम कहते हैं। अगर ये पास्ट में है तो आगे वाला जो पार्ट है दैट ही विल, ये भी बच्चों पास्ट में बनेगा। तो दैट के बाद में क्योंकि ये इनडायरेक्ट स्पीच है तो विल नहीं बल्कि यहां पे वुड बनेगा। बोलो ये समझ में आई बात के नहीं? He knew that he would go back on his promise. हम कभी नहीं बनाएंगे कि ही न्यू, वो जान गया था कि वो जाएगा, विल नहीं बच्चों, प्रेजेंट नहीं, पास्ट बनेगा आपका। तो इसमें आंसर आपका बी बनेगा। बोलो ये बात समझ में आ गई कि नहीं? आगे भी इसको ध्यान रखना है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपके काफी आते हैं। अगर यहां पे आपको पास्ट दिखाई दे रहा है इस वाले पार्ट में, तो बच्चों यहां पे आपका वुड या फिर शुड, इनमें से अगर आई होता है यहां पे तो हम वुड शुड लगा देते, ये भी ध्यान रखना है।
जी बच्चों अगले क्वेश्चन पे आते हैं, 8 नंबर को देखो। Which of the following statements is not true, कह रहा है नहीं है सही, नॉट ट्रू। बताओ, there is renewal everywhere, the sweltering heat comes to an end, damp release. बच्चों अगर हम पैसेज में जाएँ तो देखो यहाँ पे क्या है, आप इस पैसेज में देखेंगे सारी चीजें देखो ये लिखी हुई हैं। Now almost overnight new grasses spring up, नया घास आ जाता है। देयर इज रिन्यूअल एवरीवेयर, हर जगह नयापन है। डैम्प अर्थ रिलीजेज फ्रेग्रेंस, ये तीन बातें उसने कही हैं। लेकिन बच्चों अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो देखो renewal everywhere, grasses spring up और damp earth releases sweet fragrance, ये कहीं नहीं है। The sweltering heat comes to an end, कि मतलब जो गर्मी है वो एंड पे आ जाती है, गलत है। <coughs> अब बच्चों देखो यहाँ पे लिखा है the earth does not look before the onset of the monsoon, वो मतलब कैसी नहीं दिखती है, क्रैक्ड, ब्राउन, डस्टी या टायर्ड। आप जरा पीछे की तरफ जाओ बच्चों यहाँ पे और देखो जरा पैसेज में कहाँ पे लिखा है। ये रहा आपका पैसेज, ये रहा, देखो कहाँ पे चला गया, देखो बच्चों ये रहा फोर्थ लाइन में, the land looks, the land looks क्या क्रैक्ड भी दिख रही है बच्चों, डस्टी भी दिख रही है और टायर्ड भी दिख रही है, लेकिन ब्राउन कहीं नहीं है। तो ये तीनों वर्ड आपको मिल जाएँगे। तो हम आते हैं यहाँ पे, आराम से आंसर लगा देंगे। देखो आंसर क्या है, ब्राउन। तो वो कह रहे हैं नोट इनमें से नहीं है, तो it is not brown, cracked भी है, डस्टी भी है, टायर्ड भी है। और इसी के साथ बच्चों आपका पैराग्राफ कंप्लीट हो जाता है। गेटिंग एवरीवन? अब आप आएँगे ऐसे क्वेश्चंस पे जो बेसिकली रिलेटेड हैं आपकी पेडागोजी से। सबसे पहला क्वेश्चन देखो सब बच्चे, और इसको बड़े ध्यान से देखना है, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। A teacher is facing the problem of students poor spelling, बच्चों की स्पेलिंग पुअर है। She listed the probable causes for it, उसने उसके रिलेटेड जो प्रोबेबल कॉजेज थे, कारण थे, उनको लिख लिया। And then decided to frame some steps to overcome it, और फिर उसने कुछ स्टेप्स बनाए जिससे कि इसको ओवरकम किया जा सके। दिस होल प्रोसेस इज, ये पूरा प्रोसेस बच्चों क्या कहलाता है बताओ आप? Problem solving, improving spelling, action research या फिर अप्लाइड रिसर्च। क्या आंसर करेंगे आप? 10 का सी, ओके ठीक है बच्चों, कुछ बच्चे ए कह रहे हैं, कुछ सी कह रहे हैं, कुछ बी कह रहे हैं। अब देखो ये जो लिखा है यहाँ पे इंप्रूविंग स्किल्स, बच्चों ये कोई मेथड नहीं है, कोई प्रोसेस नहीं है, it is not a process. Applied process है, एक्शन रिसर्च है और बच्चों प्रॉब्लम सॉल्विंग है। अप्लाइड रिसर्च वहाँ आता है जहाँ हम एप्लीकेशन करते हैं रिसर्च का।
अब इन दोनों को देखो, प्रॉब्लम सॉल्विंग बेसिकली क्या है कि टीचर यहाँ पे देखता है कि कहाँ पे गलती है और उसके लिए प्रोबेबल कॉजेज क्या है और उन कॉजेज के लिए फिर सॉल्यूशन ढूंढता है। बड़े ध्यान से देखो, प्रॉब्लम देखता है, डायग्नोज करता है, उसके लिए आ, कारण देखता है और फिर उसके लिए सॉल्यूशन लाता है। जबकि एक्शन रिसर्च जो होती है बच्चों, यहाँ पे टीचर अपनी प्रॉब्लम को देखता है, अगर उसे कोई अपनी प्रॉब्लम है तो उस पर वो रिसर्च करता है, अपने एक्शन पे फिर एक तरह से एक्शन लेता है, इंप्लीमेंटेशन करता है। तो इसका आंसर एक्शन रिसर्च नहीं बल्कि क्या बनेगा, नंबर वन प्रॉब्लम सॉल्विंग। कई जगहों पे गलत दे रखा है लोगों ने, पता नहीं इसका थर्ड आंसर क्यों दे रखा है। The correct answer is the first one, problem solving. Getting बच्चों? जी बिल्कुल सही है, पकड़ में आ रही है सब बच्चों को बात। तो आंसर आपका वन बनेगा, इसको ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखेंगे, reading picture, reading picture books means. आप बच्चों पिक्चर बुक को रीड कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ बताइए आप लोग। Exposing learners to different styles of drawing, drawing के डिफरेंट स्टाइल को, या फिर help learner to understand analyse the picture, help learners to draw neat and colourful picture, children love pictures, it will be fun for loving classes. बताइए बच्चों क्या बनाएँगे। <coughs> रीडिंग पिक्चर बुक्स मींस, इसका मतलब क्या हुआ? हंड्रेड परसेंट बच्चों ये बी बनेगा हमारा, to help learners to understand and analyse the pictures, second number, क्योंकि इससे उसे अंडरस्टैंडिंग बनेगी, तो हमारा आंसर बी जाएगा। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आओ। Before starting a new chapter from text book a teacher should at first focus on. एक नया चैप्टर स्टार्ट करने से पहले टीचर को क्या करना चाहिए, किस पे फोकस करना चाहिए? Background setting of story and history पे, the work profile of the poet और राइटर, या बच्चों relating the story with the previous experiences of the learner, या फिर grammatical structure in the chapter and the difficult words. Twelve number का हम बच्चों क्या बनाएँगे? एग्जैक्टली सी बनाएँगे। बहुत अच्छे। Relating the story with the previous experience of the learner, learner के एक्सपीरियंस से हम उसे इसी कहते हैं प्री रीडिंग एक तरह से। बहुत अच्छे बच्चों। अगला question thirteen number, teacher, teacher ask learners to read aloud, जोरों से पढ़ने के लिए कहता है in the English class. This way of reading will, बच्चों को अगर वो जोर से पढ़ने के लिए कह रहा है तो इससे बच्चे क्या करेंगे? मैं, मैंने आपको बताया था बच्चों, अगर हम लाउड रीडिंग करते हैं तो उससे बच्चा स्लो हो जाता है, स्लो लर्नर बन जाता है, स्लो रीडर हो जाता है। एक तो ये बात है, क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया, लेकिन अब देखो क्या कहता है, enable learners to develop reading skills. बच्चों रीडिंग स्किल्स इससे थोड़ी डेवलप हो रही है। Enable learners to read with correct pronunciation using the punctuation marks, ये हो सकता है भाई करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के लिए लाउड कह रहे हैं। Enable learners to be a fast reader, बिल्कुल नहीं, स्लो रीडर बनता है। Help the teacher to complete the, ये कोई बात ही नहीं बनी कि जल्दी से वो कंप्लीट कर लेगा। तो आंसर बच्चों क्या बना आपका, second one, enable learners to read with correct pronunciation using the punctuation marks. Getting बच्चों?
अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो फिर से आपकी एक पोएम है 2021 में आई हुई है। अब हम इसके क्वेश्चंस को देखते हैं। देखो क्या लिखा है यहाँ पे, the tree presses its mouth against the sweet earth flowing breast. मतलब इसका कहना यह है कि ट्री जो है, पेड़ जो है, वो अपने माउथ को प्रेस करता है, किसके against? Sweet earth flowing breast, earth की फ्लोइंग ब्रेस्ट के अगेंस्ट। तो बच्चों जाते हैं <coughs> काहे के लिए करता है, तो देखो यहाँ पे लिखा है I think that I shall never see a poem lovely as a tree, a tree whose hungry mouth is pressed. तो देखो हंग्री माउथ यहाँ पे कह रहा है against the earth sweet flowing breast. बच्चों अगर हंग्री माउथ को वो अपने दबाता है स्वीट फ्लोइंग ब्रेस्ट पे, तो इसका मतलब है वो खाने की बात करता है, यानी कि वो क्या लेता है अपना, ड्रो सस्टीनेंस फ्रॉम इट, ना कि ग्रेटिट्यूड दिखाता है, इंस्पिरेशन लेता है या फिर एक्सप्रेस करता है अपना लव। ये सेकंड नंबर की बात बन गई। अगर वहाँ पे हंग्री वर्ड ना होता तो कुछ और भी मीनिंग निकल सकता था, लेकिन यहाँ पे बच्चों हंग्री का मीन्स किससे जा रहा है, ड्रो सस्टीनेंस फ्रॉम इट। ठीक है जी, हाँ पहले आदत थी, बिल्कुल सही बात है। अगला देखो बच्चों question, the tree praise God. Tree भगवान की प्रे करता है, कैसे करता है? अब देखो बच्चों यहाँ पे आ जाओ, आगे देखो तो बड़ा आसान है, इसमें लिखा है, कहता है a tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. तो प्रे करने के लिए उसने क्या उठाए हैं? <coughs> लिफ्टिंग हर आर्म्स, अपने हाथों को उठाया है। कैसे? लीफी, लीफ वाले, है ना बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 16 नंबर कह रहा है which of the following statements not true in the context of the poem. देखो tree welcome the snow on its bosom, okay. Tree symbolises strength and stability, tree allows birds to build their nest closely with rain. ये लिव रहता है, करता है। अब जरा पीछे की तरफ जाते हैं, देखो बच्चों क्या लिखा है यहाँ पे, a tree that may in summer wear a nest of robins in her hair. Summer में क्या वियर करता है वो? रोबिन। रोबिन का मतलब है वो जो कौवे होते हैं उनका मतलब घर बना हुआ, या रोबिन जो पक्षी होते हैं, तो इसका मतलब घोंसले बनवाता है। Upon whose bosom snow has lain, बर्फ भी पड़ती है। Intimately live with the rain रहता है। लेकिन बच्चों स्ट्रॉन्ग कहीं नहीं कहा है उसको। अगर हम इसमें देखें तो ये जो लिखा है the tree symbolise strength and stability, ये वहाँ पे नहीं है। वो स्नो को भी वेलकम करता है, बर्ड के घोंसले बनवाता है और क्लोजली रहता है रेन के साथ में। क्या ये क्लियर हो रहा है सब बच्चों को? तो आंसर आपका 2 बन गया। अब इसको देखो बच्चों, फिगर ऑफ स्पीच बतानी है आपको लाइन नंबर 3 एंड 4 में, ये मैं आपको दिखाने वाला हूं, बहुत ध्यान से बताएँगे। सिमिली है, पर्सोनिफिकेशन है, मेटोनिमी है और बच्चों आपका एलिट्रेशन है। आ जाइए यहां पे, आ जाइए एक बार इस पैसेज में, देखो क्या लिखा है थर्ड और फोर्थ में। ये रही आपकी थर्ड लाइन और ये रही fourth. Against the earth sweet flowing breast, a tree that looks at good all day, भगवान की तरफ हर दिन देखता है। तो बताओ बच्चों यहां पे क्या यूज किया गया है? वेरी नाइस, पकड़ में आ रहा है सब बच्चों को, गुड बच्चों, ये मुझे अच्छा लग रहा है कि बच्चे पकड़ पा रहे हैं। बिल्कुल सही बच्चों, ये पर्सोनिफिकेशन बनेगा क्योंकि ट्री का देखना कौन लुक करता है बच्चों? ह्यूमन बीइंग लुक करता है। और अर्थ जो वो जो अपना सर झुकाता है, माउथ झुकाता है, वो भी ऐसा काम कौन करता है? Human being. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो कह रहा है identify and name the figure of speech used in poem are made, क्या लिखा है? Poems are made by fools like me. बताओ बच्चों इसमें क्या बनेगा? लिखा है poems are made by fools like me, इसमें क्या बनाएँगे आप? 18 का सब बच्चे बताएँ। सस्टेनेंस का मीन्स होता है निदे-, नितेश, जहां पे सस्टेन हम करें, मतलब भगवान से, अ, हम अपने जीने के लिए जो लेते हैं, जीते हैं जिससे, वो सस्टेनेंस कहलाता है। 100% बच्चों सिमली बनेगा। पकड़ में आ रही है बातें सबको? द वर्ड माउथ, यहां पे जो माउथ वर्ड है वो बच्चों क्या रेफर करता है? क्राउन को, ब्रांचेस को, ट्रंक को या फिर रूट्स को? देखो यहां पे लिखा है, ये लिखा है ना, a tree whose hungry mouth is pressed, यानी झुकता है, against the earth sweet flowing breast. तो बच्चों अगर माउथ झुकता है तो इसका मतलब माउथ कहां हो गया? सबसे ऊपर, और सबसे ऊपर हो गया तो इसका मीन्स है उसको क्राउन कहेंगे हम यहाँ पे। तो आंसर हमारा 19 का ए बनेगा, 1। वैसे भी लाइक है बिल्कुल शिवा। अब बच्चों देखो इसमें क्वेश्चन नंबर 20 फिर से आपका कैसा है, पेडागोजी वाला। देखो क्या कहता है, A language teacher firstly asked the students to introduce themselves to each other in the class. वो एक दूसरे को, अच्छा वॉइस की प्रॉब्लम होगी है क्या? क्या बच्चों वॉइस की प्रॉब्लम हो रही है क्लास में? नहीं नहीं, वॉइस तो ठीक है। प्रीति वॉइस आप अपनी देखेंगे बेटा। तो देखो इसमें क्या लिखा है, firstly ask student to introduce themselves to each other in the class, then she ask them to introduce their friend to each other. ये एक्टिविटी बच्चों उनमें क्या कर रही है, मतलब पहले वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करेंगे, फिर अपने आप को अपने दोस्तों से, और उनको आपस में इंट्रोड्यूस कराएँगे। तो क्या बनाएँगे?
20 का बी नहीं बच्चों, ये बनेगा 1। B I C S, B I C S याद करो क्या होता है, basic interpersonal communicative communication skills. तो यही हमारी बेसिक होती है, ये हमारे लाइक, अ, पर्सनल, अ, इंटरेक्शन को शो करती हैं। तो आंसर आपका ए बनेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। अब ये कहता है कि literature should be included in the language classroom. भाई हम लिटरेचर को क्यों यूज करें, क्यों इंट्रोड्यूस करें? क्या ये it helps learners to budding writers, या gives exposure to different grammatical forms, या बच्चों डेवलप्स मोरल वैल्यूज, या फिर exposes them to different genres. क्या बनाएँगे आप आंसर? पोप क्या है? निखत, इसमें पोप आया था कहीं? हमने तो नहीं देखा जी बच्चों। <clears throat> TELEGRAM पे पीडीएफ अपलोड अच्छा नहीं हो रही है, मैं, मैं इसको देखता हूँ अभी, मैं आज चेक करता हूँ इसको। तो बच्चों सीधी सी बात है, इसमें 4 बनेगा, it exposes them to different genres, culture and social issues, क्योंकि लिटरेचर में यही तो होता है सब कुछ। तो आंसर बच्चों आपका डी बनेगा, करेक्ट एवरीवन। तो लिटरेचर हमें जॉनरेज दिखाती है, मतलब डिफरेंट समय को, कल्चर को, सोशल इश्यूज को, इन सबको दिखाती है। क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे। A teacher makes her learners respond to her actions and speech only by bodily movements. यानी कि जो बॉडी मूवमेंट्स होते हैं उससे बच्चे क्या करते हैं, रेस्पॉन्ड करते हैं टीचर को। तो ये बच्चों कैसे जाना जाता है? Total physical response, task based language teaching, communicative या फिर प्लेवे मेथड। क्या आंसर करेंगे आप लोग? टीचर रेस्पॉन्ड करा रहा है बच्चे को अपने होल बॉडी मूवमेंट से। 100% बच्चों ये टीपीआर बनेगी। टोटल फिजिकल रेस्पॉन्स में क्या होता है कि टीचर जो भी बच्चों को इंस्ट्रक्शंस देता है, बच्चे उसका जो आंसर देते हैं वो फिजिकल मूवमेंट से देते हैं। यानी यहाँ पे दो का कोऑर्डिनेशन होता है बच्चों, लैंग्वेज का, लैंग्वेज एंड बॉडी मूवमेंट्स, इसी पे बेस्ड है ये, ठीक है जी। तो लैंग्वेज एंड बॉडी मूवमेंट्स। अगले क्वेश्चन पे आओ बच्चों 23 को। In a language class, in a language class students are memorizing dialogues through drill and practice and teacher is correcting their pronunciation. मतलब बच्चे ड्रिल और प्रैक्टिस से याद कर रहे हैं, टीचर उनको कर रहे हैं और मिस्टेक्स को इमीडिएटली सॉल्व कर रहा है। They practicing the dialogues in chorus, मतलब मिलजुल के कर रहे हैं, ग्रुप में कर रहे हैं। टीचर इज फॉलोइंग, टीचर क्या फॉलो अप करना है? Direct method, natural method, audio lingual या बच्चों सीएलटी मेथड।
वेरी गुड, समझ में आ गया आपको। <coughs> ये बच्चों ऑडियो लिंगुअल मेथड होता है, मतलब यहाँ पे हम लैंग्वेज को बुलवा के उन बच्चों की जो भी प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करते हैं, तो हम उसके ड्रिल के थ्रू करते हैं, तो ये ऑडियो लिंगुअल कहलाएगा। बहुत अच्छे बच्चों, नाइस आंसर्स। 24 देखो क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 24, the oral errors of the students can be best corrected if the teacher. तो बच्चों ओरल एरर्स कैसे हम करेक्ट कर सकते हैं? अगर टीचर है, टीचर कैसा है, corrects an error directly after the students has made, या फिर points out the error in general and lets the student to correct himself first. तो आंसर आपका 2 ही बनेगा बच्चों। मतलब इसमें बच्चों को वो जनरल एक इंस्ट्रक्शन देता है, पॉइंट करता है और बच्चा अपने आप उसको करेक्ट करता है, क्योंकि इससे बच्चे का कॉन्फिडेंस बना रहता है, वो लोअर नहीं होता। बहुत अच्छे बच्चों, 24 का आपका 2 बनेगा, वेरी गुड। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर 25 को देखो जरा। <clears throat> As a pair activity the teacher gives her learners almost the same picture, एक जैसी पिक्चर देता है बच्चों को, and ask them to find the difference between the two students, दोनों स्टूडेंट्स के बीच में डिफरेंस बनवाता है। Ask each other questions to discover how to picture, how the two pictures are different, मतलब एक दूसरे क्वेश्चन भी करने हैं वहाँ पे कि वो दोनों पिक्चर अलग-अलग कैसे हैं। तो बच्चों ये कैसी एक्टिविटी है बताओ, grammar activity, speaking, clause based या बच्चों क्रॉस वर्ड। 100% 25 का 2, क्योंकि वो सीधे से क्वेश्चन करवाना चाह रहा है बच्चों को, वो बोल के देखें, आस्क ईच अदर, ये लिखा ना आस्क ईच अदर, तो स्पीकिंग एक्टिविटी बन गई आपकी, सेकंड बन गया। क्वेश्चन नंबर 26 को देखो, scanning, scanning is a reading activity which helps the learners to, तो बत-, बताओ बच्चों रीडिंग एक्टिविटी, सॉरी स्कैनिंग हमारी किस चीज को बनेगी, draw out information and this the vocabulary, develop competition या फिर नो द मीनिंग्स। 100% बच्चों हम इसका आंसर करेंगे ए। क्लियर हो गया सबको, draw out information, very nice. तो स्कैनिंग का मतलब ही ड्रॉ आउट इंफॉर्मेशन करने से होता है। अब बच्चों देखो 27, फॉर प्रोसेस राइटिंग। अब देखो प्रोसेस राइटिंग को आपको समझना है। प्रोसेस राइटिंग बेसिकली क्या है, which one of the following point should be followed. मतलब बच्चों प्रोसेस राइटिंग में हम क्या करते हैं, पहले प्लान करते हैं, उसके बाद में हम लिखते हैं, फिर रीराइट करते हैं, कोई एडिट करते हैं, वो सारा का सारा फंक्शन इसमें आता है प्रोसेस राइटिंग में। तो इसमें पर्सनल प्रोनाउन, अ, ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट्स या लॉजिकल सीक्वेंस, वर्ड लिमिट की जरूरत नहीं, बल्कि डी बनता है, लॉजिकल सीक्वेंस होनी चाहिए। <coughs> क्या होनी चाहिए बच्चों वहाँ पे, लॉजिकल सीक्वेंस हमारी, यानी कि 27 का हमारा आंसर डी बन जाएगा।
<clears throat> बहुत अच्छे। 28 को देखेंगे, in order to improve the learners pronunciation, इसको आप खुद बताओ बच्चों, हमें बच्चों का प्रोनाउंसिएशन अच्छा करना है तो टीचर को क्या जरूरत है करने की? रिकॉर्डेड मॉडल यूज करे, प्रोनाउंसिएशन ड्रिल करे, सो डॉक्यूमेंट्री फिल्म या टारगेट लैंग्वेज, या बच्चों ask them to read more. बताइए what should be the answer of this question. Pronunciation अगर हमें बच्चों के ठीक करने हैं तो हम उसमें क्या करेंगे? सब बच्चे ध्यान देंगे, कुछ जगहों पे आंसर आई थिंक सी भी दिया गया, लेकिन ये बच्चों बी है। सीधी सी बात है, do pronunciation drills, pronunciation practice करनी है। ड्रिल्स का मीन्स है बच्चों प्रैक्टिस। अगर डॉक्यूमेंट्री मूवी आपने देखी भी तो इससे उतना फर्क नहीं पड़ेगा जितना इस प्रैक्टिस से पड़ेगा आपको। टीचर उनकी प्रैक्टिस कराए, सीधी सी बात है। तो सबसे बड़ी बात हमारी बी की बनेगी। क्वेश्चन नंबर 29 देखो बच्चों, प्रॉब्लम्स ऑफ स्पेलिंग्स एरर्स। अगर स्पेलिंग एरर की प्रॉब्लम बच्चों में है तो टीचर कैसे ठीक करेगा, किसके थ्रू? डिक्शनरी दे देगा, टेक्स्ट बुक देगा, डिक्टेशन देगा, या बच्चों टीचिंग एड्स देगा? खुद बताइए आप लोग। अगर बच्चों में स्पेलिंग, देखो पिछले वाले में क्या था, प्रोनाउंसिएशन की एरर, हमने प्रोनाउंसिएशन ड्रिल कराई, यहां पे स्पेलिंग एरर तो काहे की ड्रिल करेगा बच्चा? 100% बच्चों बहुत अच्छे, ये सी बनेगा डिक्टेशन। डिक्टेशन में टीचर बोलता जाता है और आप उसे लिखते जाते हो। इसको पीछे इमला भी कहते थे, मुझे इमला वर्ड याद है इसके लिए, इमला कुछ बच्चों को अगर याद, और इसको श्रुतलेख अब कहते हैं, अब इसको श्रुतलेख कहते हैं, है ना बच्चों। ये ही आपकी डिक्टेशन है, तो उसमें बच्चा अपनी स्पेलिंग को करेक्ट कर लेता है, यही उसकी ड्रिल प्रैक्टिस है डिक्टेशन की। हाँ बिल्कुल चांदनी, ये इमला था। अब बच्चों देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है, 30 नंबर पे खुद बताएंगे। अ गुड लिसनर कैन, एक अच्छा जो लिसनर होता है बच्चों वो क्या कर सकता है? अगर मैं कहूं कि गुड लिसनर है तो बच्चों correctly respond to every question asked, क्या ऐसा पर्सन एक गुड लिसनर होता है? नहीं, ये तो कोई बात नहीं है, और वैसे भी हर क्वेश्चन का आंसर सही नहीं दे सकता कोई। Recognise how the intonation is used हो सकता है। Pronounce each and every word correctly, ये जरूरी नहीं है भाई, फिर भी गलती कर सकता है। Understand how to spell a word, वो समझ जाता है कि कैसे एक वर्ड को स्पेल किया जाए। तो क्या बनाएंगे आप आंसर? <clears throat> बच्चों डी बनेगा आपका answer, understand how to spell a word. एक वर्ड, क्योंकि वो सुनता है, बड़े ध्यान से सुनता है, उसे गुड लिसनर कहा जाता है। तो वो समझ जाता है किसी वर्ड को कैसे स्पेल करें, उसकी मतलब किस तरह से हम उसे बोलें। <clears throat> तो बच्चों इसके साथ ही आपके क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट। तो मुझे बताइए बढ़िया लगा आपको सेशन? सब बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, है ना बच्चों? और मिलते हैं फिर इवनिंग में आज फिर। तो इवनिंग में मिलते हैं, और एक आध दिन में ही प्लान कर रहे हैं कुछ और थोड़ा सा नया करने के लिए आपका, हम आपको जल्द ही बताएंगे।
18 नंबर आपने कहा है, ओके। देखो 18 नंबर में लिखा है ना, poems are made by fools like me, तो यहाँ पे लाइक आ रहा है तो इसमें सिमली बन गया। ओके बच्चों बाय बाय। प्रीति मैंने बता दिया है, लाइक यहाँ पे आ रहा है, पोएम को मी से कंपैरिजन किया जा रहा है तो इसमें सिमली बन गया आपका। ठीक है ठीक है शमीम, ऑल राइट। 10 नंबर आप कह रहे हैं, okay. A teacher facing problem student poor spelling, बच्चों पुअर स्पेलिंग की हो रही है ना, और फिर वो लिस्ट करती है प्रोबेबल कॉजेज को और फिर फ्रेम करती है उनको ओवरकम करने के लिए, यही प्रॉब्लम सॉल्विंग कहलाता है आपका। प्रॉब्लम सॉल्विंग में टीचर पहले देखती है, फिर कॉज को लिस्ट करती है, उसके बाद में उसका सॉल्यूशन निकालती है, ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग कहलाएगी। नहीं, चे-, सेंटर चेंज नहीं हो सकता है धनंजय, वो उन्होंने साफ लिखा है कि no request would be entertained to change the, uh, centre और, uh, अदर थिंग्स। ऑल राइट बच्चों, बाय बाय। <clears throat> ठीक है बच्चों, चलो चांदनी मैं कराता हूं बेटा, अपलोड कराता हूं इसको। शमीम 2 से ज्यादा बेटा पॉसिबल नहीं है, चलो मैं, मैं देखता हूं मीनाक्षी, ठीक है इसको हम चेक करते हैं। ठीक है प्रीति, ठीक है, वेरी गुड। कोविड रिपोर्ट का देखो आपके रोल नंबर में लिखा होगा बेटा, ये मुझे पक्का नहीं पता है। पीपीपी का मीन्स है प्रेजेंटेशन, प्रोडक्शन एंड क्या है बच्चों, पीपीपी मॉडल। <clears throat> ये वो आपको वही है ना, क्या कहते हैं इसको, प्रेजेंटेशन, प्रोडक्शन एंड एक पी से और बनता है, हमने बताया था, आप इसे एक बार गूगल पे डाल लेंगे तो मिल जाएगा आपको। ऑल राइट बच्चों, मिलते हैं फिर इवनिंग में। Thank you so much.